पिछली वीडियो में मेरी जान थोड़ा दिमाग का दही हो गया था, इस वजह से ना थोड़ा उस तरीके से चीज़ों को निचोड़ के आपको नहीं दे पाया था, लेकिन आज की वीडियो में ऐसी कोई कमी नहीं आएगी। आज की वीडियो में bright feild Microscopy को बहुत ही मक्खन तरीके से हम घोल के पी जाएंगे, ठीक है। पानी में डालेंगे, ऐसे घुमाने का, ऐसे पी जाने का। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमने वहाँ पर यह जाना था कि bright feild Microscopy है, यानी कि जब हम इसमें किसी स्पेसिमेन को देखेंगे तो उसका जो बैकग्राउंड दिखेगा वो तो हमें ब्राइट दिखेगा, ब्राइट, लेकिन जो उसका वो जो स्पेसिमेन है, वो जो ऑब्जेक्ट है, वो ऑब्जेक्ट हमें डार्क में दिखेगा। यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। इसी कॉन्सेप्ट पे हमने bright feild microscope को पढ़ा था। उसके बाद हमने ये जाना था कि ये किन किन पार्ट से मिलकर कंबाइन होकर ये बना हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पे हमने कुछ पार्ट्स के बारे में जाना था, कुछ bright feild Microscopy के मेन पार्ट्स के बारे में जाना था, ठीक है। और अब वैसे तो बहुत कुछ होते हैं, आज उन्हीं पार्ट्स को थोड़ा जल्दी जल्दी रिवाइज भी कर देता हूँ, एक बार पूरा सिस्टम भी बता देता हूँ कि हम किस तरीके से किसी भी माइक्रोस्कोप को यूज करते हैं। उन सभी में थोड़ा मोड़ा डिफरेंस देखने को मिल सकता है, लेकिन सभी की क्रियाशैली लगभग ऐसी ही होती है। तो आइए पहले एक बार आप उसके क्रियाशैली को देख लीजिए कि मतलब किस तरीके से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को माइक्रोस्कोप की सहायता से देखते हैं और वो कैसी प्रोसेस होती है, किस तरीके से क्या होता है, वो पूरी प्रोसेस एक बार समझ लीजिए। तो बहुत ही सिंपल सी बात है मेरे प्यारे बच्चों कि सिंपल सा चीज़ है जो आपको सामने दिख रहा है, यही माइक्रोस्कोप है, यही आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप है। बात की जाए तो कहीं पे दो आई पीस होगा, कहीं सिंगल आई पीस होगा, कहीं तीन आई पीस होगा, तो इस तरीके से आई पीसेस की संख्या हो सकती है। हम नॉर्मल सा लेकर देखते हैं, उसके माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सिंपल सी बात है, सबसे पहले किसी भी माइक्रोस्कोप का आपको क्या देखने को मिलेगा, तो सबसे पहले इसका आई पीस आता है, यानी कि सबसे पहला पार्ट हम आई पीस को मान के चलते हैं, ठीक है। आई पीस आपका सबसे पहला पार्ट हो गया। फिर इस आई पीस के बाद क्या आती है, ये जो आपको देख रहे हैं एक कह सकते हैं ट्यूब जैसा जो भी गोला सा आप कह सकते हैं स्ट्रक्चर, ये इसकी बॉडी है, ठीक है। ये आपके माइक्रोस्कोप की एक बॉडी हो गई, ठीक है। फिर जो तीसरे नंबर पे है वो आपका क्या है, ये आपका नोज पीस है और इसी नोज पीस के जस्ट नीचे आपका ऑब्जेक्टिव लेंस लगा हुआ है। ऑब्जेक्टिव लेंस अलग-अलग पावर के होते हैं, आपको पिछली वीडियो में बताया गया था कि इनकी संख्या तीन होती है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये अलग-अलग टाइप के आपके ऑब्जेक्टिव लेंस लगे होते हैं और हर एक लेंस की पावर अलग-अलग होती है। खासकर खासकर की बात की जाए तो कोई आपका टेन एक्स का होता है, कोई आपका फोर्टी एक्स का होता है, कोई आपका हंड्रेड एक्स का होता है। इस तरीके से ऑब्जेक्टिव लेंस होते हैं। कहीं कहीं पर टेन, फोर्टी फाइव और हंड्रेड के तरीकों में होता है, मतलब आपका लेंस आप चेंज कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। ये आपका ऑब्जेक्टिव लेंस था। ऐसे ही जो आई पीस आपने देखी थी जो उसके ऊपर है, वो आई पीस के अंदर भी लेंस लगा होता है, ठीक है, बात समझ रहे हैं। वहाँ पर टेन एक्स का नॉर्मली लेंस लगा होता है, आप उसे भी चेंज कर सकते हैं। और चीज़ें समझिए, ये जो आपका आई पीस है और जो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस है वो इसी बॉडी के थ्रू, आप देख ही रहे हैं, इसी के थ्रू कनेक्ट रहता है, तो आप बात समझ गए होंगे। तो आई पीस एक मेन पार्ट हो गया, बॉडी का कोई खास काम है नहीं, लेकिन हम एक नाम ले रहे हैं क्योंकि ये इनको कनेक्ट करने काम कर रहा है, इनको जोड़ने का काम कर रहा है, इस वजह से इसको भी ले लेते हैं। फिर उसके बाद आपका नोज पीस है और उसी नोज पीस में आपका ऑब्जेक्टिव लेंस लगा हुआ है जो कि अलग अलग पावर का होता है, आपको पता ही है, टेन एक्स ट्वेंटी मतलब ten X, forty X, hundred X इस तरीके से होता है। और इसी के जस्ट नीचे आपका ऑब्जेक्टिव लेंस के जस्ट नीचे ही आपका स्टेज है। स्टेज मतलब वो जगह जहां पर आप स्पेसिमेन को यानी कि किसी भी वस्तु को, किसी भी ऑब्जेक्ट को आप रखेंगे और उसके बाद आप उससे ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है, उसको हम देखेंगे। सिंपल सी बात है। ये चीज़ें भी समझ में आ रही होंगी आपको। जो टेन एक्स, ट्वेंटी एक्स और फोर्टी मतलब ten X, forty X, hundred X जो भी उसका पावर कैपेसिटी है मतलब ऑब्जेक्टिव लेंस की, उससे क्या होता है। तो टेन एक्स का मतलब है कि वो जो भी आप स्टेज के ऊपर जो भी आप स्पेसिमेन रखेंगे उसको वो दस गुना बड़ा करके दिखाएगा, ठीक है। जो आपका फोर्टी एक्स वाला होगा वो चालीस गुना बड़ा करके दिखाएगा, जो हंड्रेड एक्स वाला होगा वो उससे सौ गुना बड़ा करके दिखाएगा। ध्यान दीजिए, ये ऑब्जेक्टिव लेंस करेगा। मान के चलिए हम थोड़ी छोटी बात करते हैं, कोई हमने कोई चीज़ रखी, कोई स्टेज के ऊपर कोई स्पेसिमेन हमने रखा, तो वो उस स्पेसिमेन को जब हम ऑब्जेक्टिव लेंस के टेन एक्स वाले से देख रहे हैं, ठीक, तो क्या होगा, वो उस चीज़ को दस गुना बड़ा करके दिखाएगा, ठीक। लेकिन जब वो चीज़ आई पीस तक जाएगी, मतलब जहां से हम अपनी आंख रख के देखते हैं और वहां पे भी टेन एक्स का लेंस लगा है, तो दस गुना बड़ा तो इसने ही कर दिया आपके ऑब्जेक्टिव लेंस ने। फिर आपके आई पीस में भी टेन एक्स पावर का आपका लेंस लगा है, तो दस इंटू दस इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि सौ गुना, यानी कि दस गुणे दस यानी कि सौ, यानी कि सौ गुना बड़ा करके इमेज को दिखाएगा। वैसे ही जब आप 40x वाले ऑब्जेक्टिव लेंस से देखेंगे तो उसमें वो स्पेसिमेन को 40 गुना बड़ा कर देगा, लेकिन जब आप आई पीस से देखेंगे तो आई पीस में भी 10x का लेंस लगा है, तो 40 इंटू टेन कितना हो जाएगा, 400, यानी कि वो इस इमेज को, वो इस स्पेसिमेन को, इस ऑब्जेक्ट को 400 गुना बड़ा करके जब आप आंखों से देखेंगे आई पीस के द्वारा तो वो आपको 400 गुना बड़ा दिखाई देगा। और अगर आप 100x वाले से देखते हैं तो 100 गुना तो यहीं पर हो जाएगा, और फिर जब आई पीस से देखेंगे तो वहाँ पे टेन एक्स का लेंस है, तो 100 गुणे दस यानी कि एक हज़ार गुना बड़ा होके आपको वो चीज़, वो फिगर, वो इमेज दिखाई देगी। तो अब आप बात समझ गए होंगे कि मैंने आपको क्या समझाया है, ठीक है। इस तरीके से आप इसके मल्टीप्लाई करके इसके मैग्नीफाइंग पावर को भी जान सकते हैं। ये आप क्या देख रहे हैं कि वो किसी चीज़ को कितना मैग्नीफाई कर सकता है, तो वो इतना आपको दो चीज़ें नोटिस करनी है, एक ऑब्जेक्टिव लेंस की पावर कितनी है और एक आपका आईपीस की पावर कितनी है। जब आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आपकी पावर आएगी वही आपकी मैग्नीफाई पावर हो जाएगी। अब आप समझ, मैग्नीफाई पावर मतलब कोई जैसे कोई लेंस है, मतलब माफ़ कीजिएगा कोई माइक्रोस्कोप है, वो कितना मैग्नीफाई कर पा रहा है, वो उस इमेज को कितना मैग्नीफाई कर पा रहा है, तो वो हम इस तरीके से मल्टीप्लाई करके जान जाते हैं। तो उम्मीद है चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो एक बार हम अपने पूरे पैटर्न को जल्दी से समझ लेते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि आई पीस होगी, देख लिया, वो आई पीस में एक लेंस होता है, टेन एक्स का होता है, जो भी होता है वहाँ पे एक लेंस होता है, नॉर्मली टेन एक्स का लेंस होता है, ठीक है। दूसरी बात, उसके बाद बॉडी होती है जो आपकी क्या करती है, फिर बॉडी के बाद नोज पीस होती है, उसी नोज पीस में आपका ऑब्जेक्टिव लेंस होता है और ऑब्जेक्टिव लेंस और आई पीस इसी बॉडी के माध्यम से कनेक्ट रहती है। इतनी बातें समझ में आ गई। इसी ऑब्जेक्टिव लेंस के जस्ट नीचे आपका स्टेज होता है, इसी स्टेज के ऊपर कुछ क्लिप्स लगी होती हैं, उसी क्लिप्स में हम स्पेसिमेन को फंसाते हैं, रखते हैं, सिंपल सी बात है। फिर स्पेसिमेन के बाद उसके जस्ट नीचे, स्टेज के जस्ट नीचे ही कंडेंसर होता है और कंडेंसर के जस्ट नीचे ही लाइट सोर्स होती है। पहले यहाँ पर रिफ्लेक्टर हुआ करता था, या कह सकते हैं कि मिरर हुआ करता था, जो लाइट सोर्स को रिफ्लेक्ट करता था, यहाँ से परावर्तित करके कंडेंसर के ऊपर गिराता था, फिर वो उसको कंडेंस करके फिर स्पेसिमेन के ऊपर पड़ता था और स्पेसिमेन से वो लाइट निकल के ऑब्जेक्टिव लेंस में जाती थी और वहाँ पे उसका इमेज बनता था और इस तरीके से आईपीस के माध्यम से उस इमेज को ऑब्जर्व किया जाता था। यही सिंपल सी पार्ट है, आप समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। और हाँ, आज मेरे प्यार के ऊपर आप सवाल नहीं उठा सकते क्योंकि उस दिन दिमाग सनक गया था तो उस तरीके से चीज़ें अच्छी नहीं बनी थी, लेकिन आज बिल्कुल मन से पूरी अच्छी भावना के साथ हम आपके पास चीज़ें पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद है आप आराम से एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ये उसके मेन मेन पार्ट हैं, वरना इसके अलावा भी और सारे पार्ट होते हैं, जैसे कि आपका ये आर्म्स हो गया, आर्म्स जो पकड़ने वाला है, जो उसको पकड़ने वाला होता है ना, हत्था कह लीजिए, वो आर्म्स हो गया। इसके नीचे एक कह सकते हैं जो उसका बेस होता है वो बेस होता है। ये फाइन एडजस्टमेंट नॉब है, ये कोरस एडजस्टमेंट नॉब है। हाँ, ये दोनों नॉब मेन था, इसको भी सुन लीजिए। तो ये जो दोनों नॉब है, एक फाइन एडजस्टमेंट नॉब, एक कोरस, कोरस, माफ़ कीजिएगा, कोरस एडजस्टमेंट नॉब, ये क्या करता है, ये आपके ना स्टेज को और आपका ये जो मतलब एक तरीके से ये फोकस पावर को मेंटेन करता है, ठीक है, बात समझ रहे हैं। मतलब ऐसे समझिए, मान लीजिए स्टेज के ऊपर कोई चीज़ रखी है, स्पेसिमेन के ऊपर कोई चीज़ रखी है, ठीक, माफ़ कीजिएगा, स्टेज के ऊपर कोई स्पेसिमेन रखा हुआ है और वो स्पेसिमेन क्लियर नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो हम उसको एडजस्ट करते हैं, इन्हीं बटन्स के माध्यम से उसे एडजस्ट करते हैं।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं।
और फाइन एडजस्टमेंट जो नॉब है उसके मा-, माध्यम से हम बहुत फाइन एडजस्ट करते हैं। मान लीजिए आपने एडजस्ट कर लिया, अब उसमें बहुत हल्का सा एडजस्ट करना है, तो हम फिर फाइन एडजस्टमेंट नॉब के द्वारा उसे एडजस्ट करके उसकी क्लियरिटी को, जो हम उसको देख रहे हैं, उस स्पेसिमेन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, उस ऑब्जर्वेशन की क्लियरिटी को फाइन एडजस्टमेंट नॉब के द्वारा और बढ़ा लेते हैं, ठीक है। और जब कोई इमेज हम बहुत बड़ी करके देखते हैं, बहुत बड़ी करके देखते हैं, तो ऐसी स्थिति में उसके ऊपर फोकस बहुत क्लियर होना चाहिए लाइट का, तो ऐसी में हम स्पेसिमेन को भी थोड़ा-थोड़ा मूव करके उसे सही फोकस में लाने की कोशिश करते हैं ताकि और क्लियरिटी से हमें इमेज दिखाई दे। बात समझ रहे हैं? चलिए, बहुत अच्छी बात है, उम्मीद करता हूँ ये पूरा टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा। तो ये क्या था, ये उसके पार्ट्स थे जो अब आप जान गए होंगे। आपने ये भी जान लिया कि ये किस तरीके से काम करता है, ये चीज़ें अब आपके माइंड में बिल्कुल बैठ गई होगी। और अगर अभी भी नहीं समझ में आया होगा तो एक बार पीछे जाइएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, पक्का समझ में आ जाएगा। और जो पिछली वीडियो है ना वो भी बिल्कुल ख़राब नहीं है यार, थोड़ा उस हिसाब से मन नहीं लगा है, वरना जितना भी लगा है ठीक ठाक ही मैंने बताया है, अपने साथ गद्दारी वद्दारी नहीं की है, ठीक ही है, लेकिन उस लेवल का नहीं है, इस वजह से मैं थोड़ा सा उसको ख़राब कह रहा हूँ। अब एक बार इन चीज़ों को फ़ारसी लैंग्वेज में पढ़ के बता दे रहा हूँ, आप समझ जाइएगा, ठीक है। मैंने कुछ कुछ चीज़ों को नहीं बताया है, उसको भी यहाँ पर बता दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पे बात चल रही है कि कौन-कौन से पार्ट होते हैं, तो देख लीजिए। तो देखिए, जो होल्डिंग पोर्शन होता है वो आपका क्या होता है, माइक्रोस्कोप का होल्डिंग पोर्शन आर्म कहलाता है, ठीक है। Which we use to carry the microscope from one place to another. This portion provides support to the both optical and mechanical components. बात समझ गए, ठीक है। चलिए थर्ड की बात, मतलब सेकंड की बात की जाए तो the bottom portion of the microscope which holds the arm and other component is known as base. याद है ना, सबसे निचला हिस्सा जिसके ऊपर ये सब बना हुआ है वही इसका बेस होता है। ये सब चीज़ें बहुत कॉमन सी है, इसलिए मैंने आपको नहीं बताई है। मेन चीज़ यहाँ से स्टार्ट होती है जहाँ से हम आई पीस को देखते हैं, ठीक है, तो वहाँ से सुनिए। आगे यहाँ पे लिखा हुआ है two lenses were located at the top, मतलब यहाँ पे बात की गई है आई पीस की। तो कुछ में आई पीस एक होते हैं, कुछ में दो होते हैं, तो यहाँ पे दो की बात की गई है। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे जब समझा रहा था, मैंने वहाँ पे एक समझाया था, तो बात वही है, ठीक है, तो वही आप ऐसा डाउट में मत आइएगा, ठीक है। आई पीस की बात चल रही है।
तो the top portion of bright field microscope which are known as eye piece, ठीक है, वो जो टॉप पोर्शन होता है, सबसे ऊपरी पोर्शन जहाँ से हम चीज़ों को देखते हैं, वही आपका आई पीस या ऑकुलर लेंस कहलाता है और उसी के थ्रू हम इमेज को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, ये बात ख़त्म। आगे सुनिए, a long tube connected the both ocular lens and objective lens, मतलब कि आई पीस और ऑब्जेक्टिव लेंस को कनेक्ट करने का काम करता है यही जो लॉन्ग ट्यूब है, इसी को हम बॉडी ट्यूब भी कहते हैं, आपको बताया था मैंने, ठीक है। तो ये बात भी क्लियर। बस देखिए फ़र्क ये है कि मैंने आपको मेन मेन चीज़ों के बारे में बताया, सिंपल चीज़ों के बारे में नहीं बताया, ठीक है। तो ऐसा कुछ डाउट मत रखिएगा मन में। और सुनिए, यहाँ पे मैं सबके बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। तो an objective lens is a located under the eye piece, आपको मैंने बताया कि आई पीस के जस्ट नीचे ही वो होता है, वो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस, और इसी के ऊपर क्या होता है, नोज पीस याद होगा, तो वो चीज़ें होती है। These lens help to magnify the image, ये लेंस क्या करते हैं, उस इमेज को मैग्नीफाई करने में हेल्प करते हैं। They are present different types of objective lens, इसके अंदर अलग अलग प्रकार के ऑब्जेक्टिव लेंस होते हैं। वो हमने आपको बताया था कि जैसे कि चालीस एक्स का, टेन एक्स का, हंड्रेड एक्स का, इस तरीके से लेंसेज होते हैं, ठीक। अगला टॉपिक है आपका, वो आपका नोज पीस है, वो भी आपको पता है, is located under the head, it contains different types of objective lens, यानी कि आपको पता ही है मैंने जो चीज़ कही, इसके अंदर आपका डिफरेंट टाइप्स के ऑब्जेक्टिव लेंस होते हैं, ठीक। फिर इसके बाद आता है आपका स्टेज वाला पोजीशन, जो आपको पता ही है कि जस्ट ऑब्जेक्टिव लेंस के नीचे वाला पार्ट होता है, और the specimen is placed over the stage, मतलब इसी के ऊपर, इसी स्टेज के ऊपर आपका ऑब्जेक्ट रखा जाता है, आपका स्पेसिमेन रखा जाता है। फिर इसके बाद बात आती है स्टेज क्लिप्स की, ठीक है, मतलब समझ रहे हैं जो स्टेज होता है उस स्टेज के ऊपर कुछ क्लिप्स लगे होते हैं जिनकी सहायता से आप स्पेसिमेन को या किसी भी ऑब्जेक्ट को होल्ड करके रखते हैं, बात समझ रहे हैं ना, उसको उसे थाम के रखते हैं, पकड़ के रखते हैं, बस वही, चाहे वो कोई भी स्पेसिमेन हो, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, कोई भी आपका वो जो क्या होता है, वो जो स्लाइड होता है, वो कांच का स्लाइड याद है ना, वो कांच का स्लाइड हो, तो उसको होल्ड करके उसे पकड़े रखने में हेल्प करता है, सिंपल सी बात है। फिर इसी के जस्ट नीचे आपका कंडेंसर होता है, जो मैंने आपको बताया था, उसका काम क्या होता है कि ये लाइट रेस को फोकस कर देता है, बीम में कर देता है, और वो स्पेसिमेन के ऊपर प्रोजेक्ट करता है ताकि आपको स्पेसिमेन यानी कि वो ऑब्जेक्ट और क्लियर दिखाई दे जब हम आई पीस से देखें, ठीक है। तो ये सिंपल सा काम ये करता है, कंडेंसर लेंस का काम ये है। और इसी कंडेंसर लेंस के जस्ट मतलब लेंस के जस्ट नीचे ही आपका लाइट सोर्स होता है। तो मैंने बताया कि आजकल के टाइम पे तो वहाँ पे लाइट सोर्स होता है, लेकिन थोड़ा पहले की बात की जाए तो थोड़ा पहले के माइक्रोस्कोप हैं उसमें वहाँ पे रिफ्लेक्टर हुआ करता था, या कह लीजिए कि मिरर हुआ करता था, जिसकी सहायता से लाइट उस पर गिर कर रिफ्लेक्ट होके फिर कंडेंसर से होती हुई आपके जो भी स्पेसिमेन है मानी कि स्टेज के ऊपर पड़ती थी, ठीक है, सिंपल सी बात है। और फिर वहाँ से वो इमेज आपका आई पीस के द्वारा देखने पे क्लियरिटी मिलती थी, यही सिंपल सा कहानी है।
तो अब उस रिफ्लेक्टर की जगह, उस मिरर की जगह वहाँ से खुद ही लाइट सोर्स बाहर निकलता है, मतलब लाइट का कोई सोर्स होता है, वहाँ से लाइट बाहर निकलती है, सिंपल सी बात। बाकी आगे की बात की जाए तो इसी के जस्ट नीचे ही आपका बेस होता है जिसके सहारे खड़ा होता है। ये सब फालतू बात करने का कोई मतलब नहीं है, वो सब चीज़ें मैंने आपको बता दी, आप पढ़ने से ज़रा सा समझ जाएंगे। हाँ, इसके अलावा बात की जाए तो इसमें दो फोकसिंग नॉब होते हैं, एक फ़ाइन एडजस्टमेंट नॉब और एक द और एक कोरस नॉब होता है। और इन दोनों का काम क्या है, उसकी क्लियरिटी को, मतलब जो फोकस है उसको एडजस्ट करना, ठीक है। और तो एक बटन के माध्यम से तो ये पूरा ये जो सो ये वाला पार्ट है, ये पार्ट पूरा मूव करता है। ऑब्जेक्टिव लेंस से लेके ये जो आई पीस तक का पार्ट नहीं है, ये मूव करता है, यानी कि स्टेज के पास जाता है, दूर होता है। हम उसी कोरस एडजस्टमेंट नॉब की सहायता से सेट करते हैं और फाइन एडजस्टमेंट की सहायता से उसे और फाइन सेट करते हैं। मतलब आपने सेट कर दिया, अब उसको और फाइन देखना है और साफ़ देखना है तो उसकी माध्यम से हम उसको और ज़्यादा फाइन सेट करते हैं, ठीक है। यही सिंपल सी बात है। उम्मीद करता हूँ आपको पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, कोई मन में डाउट नहीं होगा। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपके मन में डाउट ना हो, फिर भी हो तो हम है ना, हमें बताइएगा। लेकिन मेरी जान, हमें बताने से पहले थोड़ा सा एक बार वीडियो में जाकर थोड़ा सा सुन लीजिएगा ना, तो सुनने का थोड़ा सा कष्ट कर लेंगे ना, तो उम्मीद है कि चीज़ें आपको समझ में आ ही जाएंगी, ठीक है। फिर भी ना आए तो हम बिल्कुल हैं। और हाँ, एक चीज़ आप सबके लिए, जिनको हमारी बोली प्यारी लगती है उनके लिए विशेष धन्यवाद, और जिनको हमारी बोली बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती उनके लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा विशेष धन्यवाद। आपको ना लगे, बिल्कुल ना लगे, लगनी भी नहीं चाहिए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं ना बदलने वाला, ठीक। तो उन प्यारे प्रिय बच्चों से, सुसज्जित बच्चों से, उनके ज्ञान चक्षु को खोलते हुए हम ये बता रहे हैं कि हम ना बदलने वाला, आप चैनल बदल लीजिए। वैसे भी मेरे लाख चिल्लाने का कोई फ़ायदा तो होता नहीं है। मैंने कहा भाई कम से कम वीडियो को लाइक कर दिया करिए, कुछ प्यारे कमेंट कर दिया करिए। कुछ बच्चे कितने, मतलब कितने अच्छे हैं, मतलब चरण स्पर्श करने वाले हैं, या कुछ ऐसे हैं कि का ही बताएं। तो इसलिए इस बात को कहते हुए अपनी बात को हम विराम देंगे कि जिनको पसंद करना है वो तो कर ही लेंगे, और जिनको ना ही पसंद करना है वो मान के ही चल रहे हैं कि खराबी ही खोजनी है, तो भाई वो सब खोजते ही रहेंगे। उसमें हम कितना भी चीनी पानी सब मिक्स करके रसना घोल के भी देंगे ना, मीठा तब भी नहीं आएगा, कड़वाही का या तीता का ही स्वाद आएगा। तो ठीक है, नमस्कार, हम टॉपिक पे चलते हैं। तो अब मेरे यार थोड़ा सा आप ना मैग्नीफिकेशन जान लीजिए। मैग्नीफिकेशन कहने से सेंस ये है कि कोई इमेज कितनी मैग्नीफाई हो रही है ये हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया ही था कि किस प्रकार के लेंसेज का, मतलब कितनी पावर के लेंसेज का आप यूज कर रहे हैं, उसी को देख लीजिए, आपका निकल गया। और क्या, कौन सी कौन सी बड़ी बात है यार। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव लेंस की, ठीक है। मान लीजिए हमने फोर्टी एक्स वाले, या मतलब जो कि 40 गुना किसी भी चीज़ को, किसी भी स्पेसिमेन को 40 गुना मैग्नीफाई कर देगा, उस ऑब्जेक्टिव लेंस से हम किसी चीज़ को देख रहे हैं, ठीक है। तो उसका फोर्टी एक्स ले लीजिए, ठीक है, और जो आपका आई पीस है वो टेन एक्स का होता है नॉर्मली, ठीक। तो अगर आप टेन एक्स के आई पीस को देख रहे हैं तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो तो पहले ही किसी वस्तु को चालीस गुना बड़ा कर चुका है। अब इस चालीस गुना बड़े वस्तु को टेन एक्स पावर वाले आई पीस से आप देखेंगे तो चालीस इंटू टेन हो जाएगा, यानी कि फोर्टी इंटू टेन यानी कि फोर हंड्रेड टाइम्स, यानी कि चार सौ गुना बड़ा होके वो इमेज हमें दिखाई देगा। ऐसा हमने कैसे निकाला? तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस का पावर है यानी कि फोर्टी एक्स इंटू जो आई पीस का पावर है यानी कि टेन एक्स बराबर कितना आ जाएगा, जिसको पता ही है जब इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ आ जाएगा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ये चार सौ गुना, चार सौ गुना मल्टीप्लाई हो गया है। उम्मीद करता हूँ आपको ये मैग्निफ-, माफ़ करिएगा, उम्मीद करता हूँ आपको ये मैग्नीफिकेशन भी समझ में आ गया हो, किस तरीके से ये चीज़ें मैग्नीफाई होती है, किस तरीके से हम इसे निकाल सकते हैं, ठीक। अब बात की जाए application of bright field microscope की, तो आपको भी पता है कि इसको बैक्टीरिया सेल को ऑब्जर्व करने में, उसको एग्जामिन करने में, फंगल सेल को एग्जामिन करने में, लेबोरेटरीज़ में यूज किया जाता है, एग्रीकल्चरल लेबोरेटरीज़ में यूज किया जाता है, प्लांट सेल्स की स्टडी में यूज किया जाता है, ब्लड की काउंटिंग में यूज किया जाता है, मतलब इस तरीके के प्रोसेस में यूज किया जाता है, ठीक है। ये इसके एडवांटेज हो गए, बहुत ही सिम-, मतलब ये इसके एप्लीकेशन हो गए जहाँ पे इनका यूज किया जाता है। बात की जाए इनकी एडवांटेज की यानी कि इनके लाभ की, तो सबसे सिंपल सी बात यह है कि इसको यूज करना बहुत आसान है, ठीक है। It is easy to use, सबसे बड़ी बात तो यही है। दूसरी बात है कि कम पैसे में आ जाता है। तीसरी बात यह है कि कॉम्पैक्ट साइज़ में होता है, छोटी साइज़ में होता है और इजी टू कैरी होता है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना काफ़ी सिंपल होता है। और इसकी सहायता से आप स्टैंड और अनस्टैंड दोनों तरीके के स्पेसिमेन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब बात की जाए इसके डिसएडवांटेज की, तो सिंपल सी बात है कि इसकी सहायता से हम लिविंग स्पेसिमेन को हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते, ठीक है।
हैं।
Bright Feild Microscope की सहायता से, मतलब माफ़ कीजिएगा, Bright Feild Microscope की सहायता से आप लिविंग स्पेसिमेन को ऑब्जर्व नहीं कर सकते। मान लीजिए बैक्टीरिया है, वो अपने लिविंग फॉर्म में है, तो आप उसको ऑब्जर्व नहीं कर सकते। Most of the specimen required to be stain to visualise, यानी कि हमें खासकर, ठीक है, मोस्टली जो स्पेसिमेन है उसको स्टेन करके ही हम उसे विजुअलाइज कर सकते हैं, यानी कि देख सकते हैं। यानी कि सिंपल सा कहना ये है कि इस माइक्रोस्कोप की सहायता से चीज़ों को पहले स्टेन कर सकते हैं, मतलब स्टेन करने के बाद ही उन चीज़ों को हम और क्लियर देख सकते हैं, क्योंकि जो इसका कॉन्ट्रास्ट होता है वो काफ़ी कम होता है, ठीक है, तो उस वजह से क्लियरिटी नहीं बन पाती है, इसीलिए पहले स्टेन किया जाता है ताकि उसकी क्लियरिटी बढ़ जाए, तब हम इन चीज़ों को ऑब्जर्व कर पाते हैं। बार बार स्टैंड सुन के परेशान मत होइएगा, आपको आगे चल के स्टैंड की पूरी मेथड ही पढ़नी है, ठीक है। स्टैंड मतलब एक ऐसी टेक्निक समझिए जिसके माध्यम से आप चीज़ों को थोड़ा बहुत क्लियर कर लेते हैं या उसको और ज़्यादा साफ कर लेते हैं, ठीक है, और उसकी आ, देखने की मतलब उसके कॉन्ट्रास्ट को बढ़ाते हैं, ठीक, सिंपल सी बात है। इसके अलावा इसके डिसएडवांटेज ये हैं कि जब हम अगर ऑयल इमर्सन टेक्निक का यूज करते हैं तो इससे जो इमेज प्रोड्यूस होती है वो डिस्टॉर्ट होती है, यानी कि ख़राब होती है, ठीक है, मतलब बिगड़ी हुई होती है, उससे हमें सही प्रकार की इमेज नहीं मिलती है। और इसके अलावा ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोप में सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें हैवी लाइट सोर्स की ज़रूरत पड़ती है। हैवी मतलब कि मतलब धीमी लाइट में इसका गुजारा नहीं होने वाला। जो भी स्पेसिमेन है, जो भी ऑब्जेक्ट है, उसको एक पर्याप्त लाइट चाहिए, भयंकर लाइट चाहिए, तभी वो भयंकर लाइट रहेगी तो ही उस स्पेसिमेन की, उस ऑब्जेक्ट की एक क्लियर इमेज आप आईपीस के माध्यम से देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है चीज़ों आपको समझ में आ गई होगी। और ये एडिटर ये सब भारी भरोके वर्ड क्यों रखते हो यार? इल्यूमिनेट का मतलब क्या होता है? रोशन ही होता है ना, मतलब समझना होता है ना, अंडरस्टैंड। तो काहे लिए इतना पागल हो क्या रे? देखो मालिक, हम बता दे रहे हैं, अपनी गलती के लिए हमको मत कहा करो। देखो अब ऐसे भारी भरोखे वर्ड नहीं पढ़ोगे, बीएससी में हो मालिक, थर्ड ईयर में चल रहे हो तुम। प्रतिष्ठा, अनुशासन, इन सब का ध्यान कौन रखेगा मालिक? क्या मजाक करते हो आप भी। हाँ हाँ ठीक है मेरे बाप, मत चेंज कर, रहने दे। तो ठीक है, हम उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, बहुत पसंद आएगी तो कमेंट करिएगा। तो ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, टाटा बाय बाय। तो वीडियो पसंद आएगी तो ठीक है, टाटा बाय बाय, समझ रहे हैं ना, समझ लीजिए। आपका एक प्यारा सा कमेंट हमारा थोड़ा स्माइल को और बड़ा कर देता है, दिन बना देता है। तो बस।